नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग इन डेप्थ में analysis करेंगे आज का दिन का जो पहला मैच खेला जाएगा असम टी ट्वेंटी का, उसके बारे में। दोस्तों लास्ट जो मैच हुआ था ना दोस्तों एनएसएस का, उसमें उन्होंने विन किया था, बहुत कन्विंसिंग विन था। बट ये जो मैच होगा ना, ये होगा CLT। I think one of the best team होगा इस ग्रुप का, अगर इनके बड़े प्लेयर्स खेलते हैं। कौन से वो प्लेयर्स रहेंगे और क्या कुछ डिफरेंशियल मेरा कैप्टन वाइस कैप्टन बनेगा, वो अगर आप वीडियो अच्छे से देखोगे तो आपको समझ आ जाएगा। तो वीडियो ध्यान से अंत तक देखना, पसंद आए तो लाइक करना। और दोस्तों अगर आप चैनल में न्यू हो, फर्स्ट टाइम देख रहे हो वीडियो इस चैनल में, तो चैनल को फटाफट से कर दो सब्सक्राइब। और दोस्तों आप जुड़ जाओ टेलीग्राम, क्योंकि जो अगला असम क्लब चैंपियनशिप होगा उसका मैं final update and demo team provide करूंगा टेलीग्राम पे। साथ ही साथ डब्ल्यू पी एल का भी कवरेज आपको मिल रहा है Telegram channel, others matches, international matches और ई सी एल जो मंडे से स्टार्ट होगा प्रोबेबली उसका भी कवरेज मिलेगा। तो बहुत कुछ मिल रहा है, TELEGRAM CHANNEL जुड़ सकते हो। इसके लिए डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में ऑलरेडी लिंक एडेड है, लिंक में जस्ट आपको प्रेस करना है और रिडायरेक्ट होना है TELEGRAM CHANNEL। आते हैं इस मैच के analysis पॉइंट में, लाइक करके स्टार्ट रखना। आठ पैंतालीस में ये मैच स्टार्ट होगा, एक सौ बीस से डेढ़ सौ रन के करीब है एवरेज स्कोर। ऐसा मुझे लगता है दोस्तों यहाँ पे अगर बैट फर्स्ट करेगा सीएलटी तो बड़े स्कोर बन सकते हैं, बट उसके लिए ना पीकेडी को मतलब पल्लव कुमार दास को चलना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बट ये ट्रैक उतना खास मुझे बैटर्स के लिए लग नहीं रहा है, बट ग्राउंड साइज ना बहुत छोटा है। कभी भी आप लाइव मैच जाके देख सकते हो फैन कोड में, आपको दिखेगा कि ग्राउंड साइज डेफिनेटली बहुत छोटा है। अठारह मैचेस हो चुके हैं टूर्नामेंट में, नौ बार चेजिंग ने विन किया, सात बार बैट फर्स्ट ने विन किया। एनएसएस से अगर देखोगे दो कंडीशन होगा, सिंपल से लॉजिक से मैं आपको बताना चाहूंगा दो condition. If NSS bat first, if NSS ball first. चलो बॉल फर्स्ट वाला प्रेफर्ड कंडीशन मेरा जो रहेगा, अगर ये बॉलिंग फर्स्ट करते हैं, बिजोय देव मेरे टीम का कैप्टन ही बनने वाले। कौन बंदा? ये बंदा। मैं बॉल फर्स्ट में इनको कैप्टन ही बनाऊंगा। और दोस्तों मेरे पास ये प्लेयर मस्ट होगा, विकास छेत्री बॉल फर्स्ट मेरा टीम में मस्ट होगा, क्योंकि ये बैट बॉल दोनों से पॉइंट दे सकता है। अरिंदम चक्रवर्ती, इनका लेग स्पिन मुझे अच्छा लगा, नहीं लेग स्पिन नहीं, गलत बोला मैंने, इनका गुगली अच्छा लगा, दो विकेट मिला, दोनों एलबीडब्ल्यू, आई थिंक एक बॉल था या दोनों एलबीडब्ल्यू थे शायद, और गुगली में आउट था दोनों, गति से बॉल अंदर गिरा दोस्तों, सीरियसली बॉलिंग अच्छा था। अमिताभ दास ये राइट आर्म मीडियम कराएगा दोस्तों, साथ साथ नवाज शरीफ ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स। इस टीम से अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है तो बिजोय देव एंड दोस्तों अमिताभ दास को आपको डेथ में करते हुए दिखेगा, because rest three bowlers are क्या है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स या फिर लेग स्पिनर, जो स्पिनर होते हैं, ठीक है। तो ये पांच बॉलर स्पेशली देखो ना बॉल फर्स्ट मैं जरूर रखूंगा। सौरभ दे मुझे समझ नहीं आया इसने बॉलिंग क्यों नहीं किया लास्ट मैच में, मैं बहुत ज़्यादा शॉकिंग था दोस्तों और डिसअपॉइंटेड भी था। ऐसे डिसीजंस अगर लेंगे फैंटेसी में हमें चलना बहुत मुश्किल होता है। एंड यस, मैंने इनको कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाया था तो मैं बच गया, बट ग्रैंड लीग में हमारे बंदे ना इनको रखे थे, डेफिनेटली रखेगा यार, इस टीम का प्राइम बॉलर है, बॉल फर्स्ट कर रहा है, क्यों मैं ड्रॉप करूं, बट इसने बॉलिंग नहीं डाला, वेरी शॉकिंग फॉर मी। अब कुछ कर नहीं सकते। नेक्स्ट पॉइंट में आते हैं, क्या है दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है, अगर ये टीम बैटिंग फर्स्ट करता है, और ये पांच प्लेयर मैं बॉलिंग फर्स्ट में मैं रखूँगा। अगर ये टीम बैटिंग करे या फर्स्ट करे, बॉलिंग फर्स्ट करे, दो प्लेयर मेरे टीम में हमेशा रहेगा इस टीम से। एस ढीगिया विकी में बेस्ट पिक है, विजय देव, ये दो प्लेयर। अगर बैटिंग फर्स्ट होता है तो भी मैं ये दो मस्ट पिक के साथ जाऊंगा और उस कंडीशन में इनके बॉलर्स को मैं शायद ड्रॉप करूं, कुछ एक आधा बॉलर, खास करके मैं सबसे पहले राइट आर्म मीडियम अमिताभ दास को मैं सेकंड इनिंग्स बॉलिंग में शायद मैं ड्रॉप करूं। देखो हमें तो रिस्क लेना है ना सेकंड इनिंग्स में, तो मैं इनको ड्रॉप करने वाला हूं। उसके बाद मैं मैं देखो अरिंद विजय देव को मैं ड्रॉप नहीं करूंगा। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स दोस्तों विकास छेत्री को मैं ड्रॉप नहीं करूंगा। नवाज शरीफ को मैं ड्रॉप कर सकता हूं क्योंकि एक्सपीरियंस थोड़ा सा कम है, बट मैं स्पिनर जो है ना अरिंदम चक्रवर्ती, मुझे ये प्लेयर सॉलिड लगा, मैं इसको ड्रॉप नहीं करने वाला, इसको अपने टीम में दोनों कंडीशन में रखने वाला हूँ, किसको, अरिंदम चक्रवर्ती को, ठीक है। अरिजीत दत्ता मेरा टीम में नहीं रहेगा। अलमीन मजुमदार, सौरभ दे यहाँ पे प्लेयर्स नहीं बनेंगे, जब से बॉलिंग करना स्टार्ट करेगा मैं लूंगा, फालतू का रिस्क नहीं लेने वाला। ओपनिंग बॉलिंग अरिंदम चक्रवर्ती, विजय देव, विकास छेत्री कराएगा, डेथ में कराएगा विजय देव, विकास छेत्री, बी देव और एन शरीफ करते हुए दिखेगा डेथ ओवर्स में। अब आता हूँ मैं दोस्तों इनके प्लेयर्स के पास के रिकॉर्ड। सौरभ दिहिगिया 2023 में गुवाहाटी टी में इक्कीस छः पचास, डोमेस्टिक ओवरऑल में चौंतीस का एवरेज, छियासठ मैच में दोस्तों उन्नीस सौ प्लस रन है। अच्छा प्लेयर है, करेंटली इनफॉर्म है दोस्तों, मेरी टीम का definitely go to pick. Last match में इनको जनता नहीं ले रहा था, मैंने आपको क्लियरली बोला दोस्तों इसको ड्रॉप मत करो यार, ये one of the best pick होगा इस मैच में। और दोस्तों वही हुआ हम लोग के लिए दोस्तों, एक अच्छा टर्निंग पॉइंट साबित हुआ था। कौन दोस्तों? सौरभ दिहिगिया, ठीक है, विकी सेक्शन में। उसके बाद सुल्तान अहमद छोड़ दूंगा, ऐसे भी खेला नहीं था, इक्कीस का एवरेज है, रिव्यू कर सकते हो। सुमन दास का तेईस का एवरेज है, सेवेंटी नाइन मैच में केवल चौदह सौ रन, चाहो तो रख सकते हो। मैं ये भी मेरी टीम का मस्ट पिक नहीं बनेगा। हाँ, नेक्स्ट पॉइंट में कौन, अरिजीत दत्ता 67 मैच में पच्चीस का एवरेज से चौदह सौ बहत्तर रन, एक डिसेंट पिक है, बट ये भी मेरी टीम का मस्ट पिक नहीं बनेगा। इन पिक्स को ना हम लोग रोटेट करके यूज़ करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे दोस्तों, इन पिक्स को हम लोग रोटेट करने वाले और अपनी टीम में यूज़ करने वाले, ठीक है, अकॉर्डिंग टू कंडीशन। अगर ग्रैंड लीग में, सिर्फ स्मॉल लीग में नहीं। सौरभ दे का 85 मैच में 77 विकेट। इस सीरीज से पहले 2023 क्या हुआ था, असम टी ट्वेंटी हुआ था। असम टी ट्वेंटी में इस बंदे ने क्या कराया था दोस्तों, इन्होंने बॉलिंग कराया था और अच्छा खासा दोस्तों सौरभ दे हर मैच में बॉलिंग कर रहे थे, तो प्लेयर तो अच्छे है, सॉलिड है, बट क्या करता हूँ मैं रिस्क नहीं लूँगा इस मैच में। मैं एटलीस्ट एक आधा मैच होगा जब ये बॉलिंग करने लगेंगे ना, मैं उसके बाद ही लूँगा, फिलहाल मैं नहीं लूँगा सौरभ दे को। विजय देव 69 मैच में 83 विकेट, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, एक विकेट, चार विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, एक विकेट है इनका परफॉर्मेंस। अमिताभ दास 89 मैच में 127 विकेट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है, स्पेशली बॉलिंग पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बॉलिंग सेकंड देखो हमें किसी को तो रोटेट करना है ना, तो मैं विजय देव को कर नहीं सकता। डेथ बॉलर है तो बॉल फर्स्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बॉल सेकंड में ड्रॉप कर सकता हूँ क्योंकि राइट मीडियम है। अरिंदम चक्रवर्ती, अनिर्वाण चक्रवर्ती, इनका नाम लेके मैं कंफ्यूज था, माफ़ी चाहता हूँ इसके लिए, बट हाँ इनका मैंने लेग स्पिन देखा, अच्छा लगा गूगली खास करके।
विकास छेत्री 10 मैच में 26 विकेट है इनका, इंपॉर्टेंट बॉलर हो सकते हैं आपके लिए। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, अच्छा खासा औसत है। लास्ट ईयर सॉरी करेंटली 2023 में दो विकेट जीरो जीरो दो विकेट निकाल के रखा है। Amanjeet Nawaz Sharif left arm orthodox एक सिक्सटी एट मैच में एक सौ चौदह विकेट। दोस्तों Dream11 में दिखा रहा था ये राइट आर्म मीडियम है, मैंने लास्ट मैच में इनको लाइव खेलते हुए दिखा, मुझे एक सोर्सेज से पता भी चला था ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, स्टिल मैंने लाइव देखा तो मुझे लगा कि ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, जो सही बात था। और मैंने आपको गेस करके बोला था कि ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स हो सकता है, क्योंकि पता है कैसे मैंने गेस किया था, क्योंकि ये ना हर मैच में मिडल ओवर में बॉलिंग डाल रहा था, इससे मुझे अंदाज़ा चला नहीं यार ये पेसर होगा तो पावर प्ले में जरूर डालेगा, एटलीस्ट दो तीन मैच में एक बार तो पावर प्ले में पेसर डाल ही जाएगा बॉलिंग, बट इन्होंने हर मैच में दो तीन one change two change bowling किया, उससे हमें पता चला ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। इस सीरीज से पहले की रिकॉर्ड बॉलिंग से विकास का तीन में पाँच, नवाज का तीन में चार, अमिताभ का तीन में तीन, दीपू का तीन में दो, अरिंदम का दो में दो और विजय देव का तीन में केवल दो विकेट। दोस्तों मैंने ना विजय देव का बॉलिंग बॉलिंग से देखा कि इनका कैसा बॉलिंग होता है, इतना सारा विकेट निकाला, मतलब पेस नहीं है इनके पास। लेफ्ट आर्म मीडियम कराता है, नहीं लेफ्ट आर्म स्लो ही बोल सकते हो, बहुत ही स्लो बॉलिंग करते हैं। हाँ थोड़ा सा बॉल अंदर गिर के आया तो एक बोल्ड हुआ, और कुछ तो ख़राब शॉट जो होते हैं, और इवन जो बोल्ड हुआ वो भी खराब शॉट था, थ्रू द लाइन नहीं खेला था दोस्तों, लाइन के ऊपर से खेल गया। बट जो कैचेस आउट हुए थे वो तो दोस्तों लॉन्ग ऑन में कैचेस दे गया था, तो कितना सक्सेसफुल रहेगा अभी, और ओपोनेंट में अगर अच्छे बैटर्स खेलते हैं तो क्या करेगा, मैं डाउटेड हूँ। तो बैकअप में बिना कैप भी जा सकते हो, बट टीम में रख लो, सेफ होगा क्योंकि बैटिंग से पॉइंट्स दे देंगे। वो बैटिंग से इस टीम से सबसे ज़्यादा रन अरिजीत का था, तीन मैच में 145, सेकंड हाईएस्ट रन गेटर एस धीगिया का दो सौ छियालीस रन है दोस्तों, सेकंड हाईएस्ट। उसके बाद आ, कौन है, दीपू छेत्री तीन में अड़तालीस। जी सी एल टी से अगर देखोगे इस सीरीज से पहले के रिकॉर्ड्स, पल्लव दास सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर, प्रदीप सरकार, डेनिस दास, दानिश अहमद, संदीप पॉल, ऐसा होगा इनका बैटिंग ऑर्डर। सब पहले मैं यहाँ पे रिव्यू कर देता हूँ, उसके बाद समझोगे आप। संदीप पॉल विकी में डी गया बेटर है, तीस का एवरेज है संदीप पॉल का एक सौ चौवालीस मैच में वेरी गुड, 2022 के लास्ट फाइव मैच पंद्रह डू नॉट बैट चौदह एक अठारह डिसेंट रिकॉर्ड है, बट मुझे डी गया ज़्यादा बेटर लगता है दोस्तों, और प्रूवन प्लेयर भी है। गौरव तालुकदार इकसठ मैच में ग्यारह सौ पचास रन है, चाहो तो रख सकते हो। विकास रंजन दास तेईस मैच में सात सौ तिहत्तर रन है, सैंतीस का एवरेज डिसेंट है। 2022 का नीचे रिकॉर्ड आपको दिख रहा है गौरव तालुकदार का, कुछ खास है नहीं। विकास रंजन दास का दोस्तों एक और चौदह था दोस्तों। गाइस पल्लव दास जो है ये इस टीम का सबसे इंपॉर्टेंट बैटर रहेगा। 75 डोमेस्टिक ओवरऑल मैच में सैंतीस के एवरेज से रन बनाया, तेईस सौ प्लस बीस विकेट। बट इनका कैपेबिलिटीज दोस्तों आप अगर लाइव मैच देखोगे तो समझ में आएगा कितना ज़्यादा अथॉरिटी के साथ क्रिकेट खेलते हैं। असम के लिए स्टेट लेवल खेल चुका है, आठ ग्यारह सत्रह जीरो विकेट जीरो जीरो विकेट पैंतीस जीरो विकेट, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। गुवाहाटी के गुवाहाटी टी ट्वेंटी में खेल के आ रहा है। देखो प्लेयर बहुत सॉलिड है, बट ना बहुत ज़्यादा दोस्तों आप ये हाई रिस्की शॉट्स खेलते हैं, जिसके कारण हिट और मिस नेचर के प्लेयर है, बट जब हिट होते हैं बहुत ज़्यादा खेलते हैं। प्रदीप सरकार 110 मैच में इनका भी एवरेज 29 वेरी डिसेंट 2700 प्लस रन है, 114 विकेट बैट बॉल दोनों से पॉइंट दे सकते हैं। 2022 के लास्ट फाइव इनिंग्स में इनका चार बार बॉलिंग था और इन्होंने एक बार तो दो विकेट एक विकेट दो विकेट निकाला।
करेंटली डोमेस्टिक में दोस्तों मैंने नोटिस किया कि इन्होंने बॉलिंग थोड़ा सा कम कराया, बट ऐसे प्लेयर्स जो बिग मैच प्लेयर्स होते हैं इनको आप ड्रॉप रोटेट नहीं कर सकते हो। तो प्लेयर सॉलिड है, आई थिंक आप बैक कर सकते हो इनको अपने मैच में, टीम में। प्रदीप सरकार, विशाल शाह 117 मैच में 2600 प्लस रन है, 20 ओवर में तीन विकेट। डेनिस दास 88 मैच में 31 का एवरेज से 2200 प्लस रन है, इक्यावन विकेट है। लास्ट फोर इनिंग्स फाइव इनिंग्स इनका देखोगे थ्री टाइम्स बॉलिंग किया, एक बार 46 रन था, बैट फर्स्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऋषिकेश दास 36 मैच में 27 का एवरेज, नौ सौ इकसठ रन, आठ ओवर विकेटलेस, इग्नोर करेंगे। रंजन विकास दास इकतालीस मैच में चौवन विकेट, बॉल फर्स्ट ट्राई करेंगे। लास्ट फाइव इनिंग्स 2023 में हर बार इन्होंने बॉलिंग किया, थ्री टाइम्स इनको विकेट भी मिला है, थोड़े से लोअर ऑर्डर में हिटिंग करा लेते हैं। दैनिश अहमद 142 मैच में 63 विकेट बट चौंतीस सौ प्लस रन, 30 एवरेज है। लास्ट फाइव इनिंग्स में चार बार इन्होंने बॉलिंग किया। दोस्तों दानिश अहमद वेरी डिसेंट पिक है, बट ये हुआ दैनिश दास हुआ, आप देखोगे इनको अगर 10 मैच आप ट्रैक करोगे तो ये शायद 6 से 7 मैच में ये आपको ड्रीम टीम का पार्ट नहीं दिखेगा और एक आधा मैच में ये परफॉर्मेंस दे देंगे। सेफ प्लेयर है, एटलीस्ट कुछ ऐसे प्लेयर्स है जो आपको कुछ ना कुछ पॉइंट दे देते हैं, बट ऐसे प्लेयर नहीं है जो आपको इतना बड़ा पॉइंट देगा जो आपको ड्रीम टीम का पार्ट बनाएगा या फिर ग्रैंड लीग में विन कराएगा, ठीक है। ये ऐसे प्लेयर्स है जो आप लाइक एक प्लेयर आप ले रहे हो किसी बॉलर को जिन्होंने एक विकेट निकालना है, आपका एक्सपेक्टेशन है कि वो बॉलर आपको दो विकेट देगा। अगर आपका बॉलर ने एक विकेट भी नहीं निकाला या फिर दोस्तों वो ये विकेटलेस चला गया, एटलीस्ट दैनिश अहमद एक चीज़ है कि ये आपको दो चार रन बना देगा या फिर दोस्तों दो ओवर में नौ रन कर देगा, इकोनॉमी का पॉइंट। तो यही बंदा है कि ये बंदा आपको बहुत महमूद पॉइंट देगा बहुत कम मैचेस में, बट ये कुछ ना कुछ पॉइंट दे जाता है। हिमांशु सरावत ग्रैंड लीग पिक है, मुझे नहीं लगता कोई भी आपका ओपोनेंट इनको लेगा। इक्यावन मैच में एक सौ इक्कीस विकेट है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, बहुत बहुत अच्छा खासा डिफरेंशियल पिक है, स्पेशली बॉल फर्स्ट, क्योंकि सेकंड इनिंग्स में चेजिंग स्टिल थोड़े से ज़्यादा हुआ है और दोस्तों अगर चेजिंग होता है तो कंप्लीट यूजलेस होता है, बट अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है उस कंडीशन में बंदे को बॉलिंग मिलेगा ही मिलेगा। प्रीतिश रॉय 86 मैच में 143 विकेट, सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर में से एक है इस टीम के लिए और मेरी टीम का शायद कैप्टनसी। अरूप दास 79 मैच में 115 विकेट, लास्ट फाइव इनिंग्स में दो बार एक बार विकेट निकाला, बाकी चार इनिंग्स विकेट। बट एक चीज़ क्या है, बंदे के पास ना अच्छा विकेट निकालता है, दो तीन विकेट निकालता है। और दोस्तों बॉल फर्स्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बॉल सेकंड ड्रॉप रोटेट कर सकते हो। पराग बर्मन छप्पन मैच में 95 विकेट, इनका भी रिकॉर्ड अच्छा है। लास्ट 2022 के लास्ट फाइव इनिंग्स में तीन बार विकेट लेस थे, बट हाँ लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर्स हमेशा इंपॉर्टेंट होते हैं, ऐसा मैं मानता हूँ। संजीव पाठक बीस मैच में पच्चीस विकेट है। जोनल क्वालिफायर में इनका दोस्तों इस टीम से प्रदीप सरकार का सबसे ज़्यादा रन तीन मैच में एक सौ इकहत्तर रन था। दानिश अहमद का था चार मैच में एक वन फोर थर्टी नाइन रन, गौरव का था चार मैच में एट्टी टू रन, विकास का दो में सिक्सटी फाइव। बॉलर में से प्रीतिश रॉय चार में दस विकेट निकाला था, अरूप दास चार में छः विकेट निकाले थे, हिमांशु दोस्तों तीन में पाँच विकेट निकाला। ये तीन बंदा बॉलिंग से सबसे ज़्यादा परफॉर्मेंस अच्छा था। पराग बर्मन का भी तीन में पाँच था, बट हाँ एक चीज़ क्या है, हिमांशु सरावत ने दो इनिंग्स में बॉलिंग किया था, तीन मैच खेला था बट दो इनिंग्स बॉलिंग किया था, पाँच विकेट। तो बॉलिंग नहीं अगर कराता है मुश्किल होता है, नंबर बॉलर कैलकुलेट कर लो, बट प्रीतिश अरूप पराग जरूर बॉलिंग कराएगा। दानिश में दो में चार था, दैनिश दास संजीव पाठक तीन में तीन। चलते हैं दोस्तों हम लोग Dream11 टीम में। एक और बात, दानिश अहमद ने चार मैच में सिर्फ एक विकेट निकाला।
गाइस फिलहाल मैंने ये टीम क्रिएट किया जहां पे हमारे captain Vijay Dev, vice captain Prithvi Shaw, Arup Das, Parag Barman, B Chhetri, N Sharif, A Das, A Chakraborty, P Sarkar हमारे पास है, एस दी गया। फिलहाल तो गाइस मैंने ये टीम क्रिएट किया, बट इस मैच के रिलेटेड कुछ भी और अपडेट होगा ना, डेमो टीम होगा, वो दोस्तों मैं आपके साथ TELEGRAM CHANNEL पे शेयर करने वाला हूँ। तो आपको जुड़ना है TELEGRAM CHANNEL, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में अवेलेबल है। थैंक यू गाइस, मिलते हैं मैच टाइम पे।